वालेकुम गाइस, मेरा नाम डॉक्टर शेख मोहम्मद हुज़ैफ़ा है। Welcome to Doctors Place Academy YouTube channel. और हमने एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग कोर्स स्टार्ट किया है जिसका नाम है Master the OPD Crash Course. अच्छा, ये कोर्स किसके लिए? बेसिकली ये कोर्स है हमारे इंटर्न्स डॉक्टर्स के लिए, हाउस ऑफिसर्स के लिए और जो OPD प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए। इस कोर्स के अंदर हम क्या-क्या डिस्कशन करेंगे? इस कोर्स के अंदर हम Internal Medicine की OPDs के केसेस को डिस्कस करेंगे, पेडियाट्रिक की OPDs को डिस्कस करेंगे और सर्जरी की OPDs को डिस्कस करेंगे। कोर्स ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है? आपने कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ हमारा YouTube channel सब्सक्राइब करना है। कोर्स बिल्कुल फ्री है और इसमें हमारी जो भी अपडेट्स होती रहेंगी, वीडियो अपलोड्स होती रहेंगी, तो आप उनको देखते रहें, आपकी OPD प्रैक्टिस होना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो अब अपना बिना लेट किए आज का केस आप लोगों को पता है कि Internal Medicine की OPD है और केस जो है हमारा Common Cold का है। Common Cold क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है और बहुत ज़्यादा एलर्जिक इन्फेक्शन चल रहे हैं पाकिस्तान में, तो बहुत ज़्यादा कॉमन है अभी आजकल, तो उसको हम डिस्कस करेंगे क्योंकि बहुत सारे पेशेंट यही कंप्लेंट्स लेकर आ रहे हैं। तो <clears throat> अच्छा, अच्छा कोर्स को स्टार्ट करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ केस को स्टार्ट करने से पहले कि जब भी हम Internal Medicine की OPD करते हैं या फिर जो भी OPD हम करते हैं उसके अंदर हम हिस्ट्री को बहुत शॉर्ट रखते हैं। ठीक है, ये वो हिस्ट्री नहीं होती जो हम लोग मेडिकल स्कूल्स के अंदर पढ़ते हैं कि लंबी लंबी आप हिस्ट्री ले रहे हैं, अच्छा जी ये भी बताएं वो भी बताएं। वहाँ पर कब होता है वो हिस्ट्री कब होती है? जब आप इन पेशेंट के अंदर ले रहे होते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमें सिम्टम्स देखने होते हैं और उसके हिसाब से बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन करने होते हैं, ज़्यादा टाइम मौजूद नहीं होता। ठीक है, क्योंकि पेशेंट की फ्रिक्वेंसी बहुत होती है, रश बहुत होता है, तो को, कोशिश करें कि बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछें। तो पहला केस है हमारे पास mister Salim, 32 years old age. तो मैंने बताया कि उम्र बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, तो इनकी उम्र जो है वो 32 साल के हैं मिस्टर सलीम। ये क्या कंप्लेन लेकर आए? ये कंप्लेन हमारे पास लेकर आए नेज़ल कंजेशन की, सोर थ्रोट की, कफ, फटीग। ठीक है, उन्होंने बोला मेरी नाक बंद है, गले में दर्द है, कफ, खांसी है और इसके अलावा थकावट महसूस होती है। He reports that his symptoms started. मैंने पूछा कि अच्छा जी, अच्छा इसका बाद मेरा क्वेश्चन था क्या कि ये सिम्टम्स आपकी कब से स्टार्ट हुए और कैसे स्टार्ट हुए? तो उन्होंने बोला कि स्टार्ट कैसे हुए, scratchy throat with a scratchy throat and then progressed into include congestion, coughing and feeling tired for five days. तो उन्होंने बोला कि सबसे पहले क्या हुआ कि गले के अंदर खारिश हुई, उसके बाद नाक बंद होना शुरू हुई और उसके बाद कफिंग स्टार्ट हुई और ये पाँच दिन से उनको सिम्टम्स थे। ठीक है, तो कब से स्टार्ट हुआ? पाँच दिन हो गए स्टार्ट हुए हुए। और कैसे स्टार्ट हुआ? स्क्रैची थ्रोट के साथ स्टार्ट हुआ। ठीक है, अच्छा उसके बाद हमने इनसे क्वेश्चन पूछे कि आपको फीवर और चिल्स तो नहीं है? पहला पेज, हाँ फीवर्स और चिल तो नहीं है। ठीक है, उन्होंने बोला नहीं फीवर्स और चिल नहीं है। He denies fever, chills, shortness of breath, chest pain और एनी अदर सिग्निफिकेंट सिम्टम्स। तो हमने क्यों पूछा फीवर और चिल्स के बारे में? क्योंकि आपको पता है कि डेंगू और मलेरियल इन्फेक्शन भी बहुत कॉमन है। तो मलेरियल इन्फेक्शन को एक्सक्लूड करने के लिए, डेंगू को एक्सक्लूड करने के लिए ये फीवर और चिल्स के बारे में पूछा। इसके अलावा टॉन्सिलाइटिस को वो करने के लिए, एक्सक्लूड करने के लिए।
शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ किस वजह से कि इनको कहीं एज़मा तो की बीमारी तो नहीं है, एज़मा हो उस वजह से हो रहा हो, नमूनिया हो रहा हो तो उसकी वजह से भी शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होना शुरू हो जाती है, तो इस तरह के कोई सिम्टम्स तो नहीं है, उन्होंने उसका भी डिनाई कर दिया। चेस्ट पेन का पूछा, चेस्ट पेन कौन सा पेन, जो प्लूरिटिक पेन होता है, तो उसके बारे में पूछा तो उन्होंने बोला नहीं वो भी नहीं है। जैसे सांस लेने में आपको तकलीफ़ तो नहीं हो रही, उन्होंने बोला कोई ऐसा ऐसा कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, फिर हमने उनसे सवाल किया कि मेडिकल हिस्ट्री बताएं, पास्ट मेडिकल हिस्ट्री, तो उन्होंने क्या बताया, Mister Saleem has significant history of seasonal allergies. तो उन्होंने बोला कि मुझे जब भी सीज़न आता है इस तरीके का तो मुझे एलर्जी हो जाती है, मतलब सर्दियों के अंदर और जब भी वायरल इन्फेक्शन चल रहे होते हैं तो बहुत कॉमन है कि मुझे सीजनल एलर्जीज हो जाती हैं, तो उसकी उनके पास हिस्ट्री थी। And but has no had any significant illness in past, he takes no regular medication. तो उनकी कोई पास्ट मेडिकल हिस्ट्री ऐसी कोई सिग्निफिकेंट नहीं थी, कोई भी मतलब उनको करीब करीब में ऐसी कोई डिजीज़ नहीं हुई थी और ना वो मेडिकेशन लेते हैं। तो बिल्कुल क्लियर केस है अभी तक और कोई भी परेशानी वाली बात नहीं है। उसके बाद फिजिकल एग्जामिनेशन होती है थोड़ी बहुत, तो हमने फिजिकल एग्जामिनेशन करी, appear fatigue but no acute distress, vital signs are in normal limits. Vital signs में हम क्या क्या देखते हैं, हम ब्लड प्रेशर देखते हैं, बीपी देखते हैं, हम टेम्परेचर देखते हैं पेशेंट का, ठीक है, क्लिनिक के अंदर हम ऑक्सीजन सेचुरेशन देखते हैं स्पायरोमेट्री के थ्रू, आपके पास छोटी सी डिवाइस होती है, ठीक है, तो उसके थ्रू आप ऑक्सीजन सेचुरेशन देखते हैं पेशेंट की, ठीक है। तो वो बिल्कुल सब चीज़ें नॉर्मल थी, उसमें कोई भी परेशानी वाली बात नहीं थी। Vital signs are within normal limits. अच्छा जी, उसके अलावा हमने गले का मुआयना जब किया पेशेंट का, क्योंकि पेशेंट बता रहा था कि गले में तकलीफ हो रही है, तो गले का मुआयना करने पे एरेथोमेटिस जो ओरोफेरिंग्स थे, the oropharynx is erythematous with a visible post nasal drip. Post nasal drip क्या चीज़ होती है कि म्यूकस आपको दिखेगा गले के अंदर, ठीक है, मतलब बलगम टाइप का जमा हुआ दिखेगा गले के अंदर। ये कैसा होता है, जब नाक बंद होना शुरू होती है तो वो सारा लिक्विड आपका गले के अंदर जाना शुरू हो जाता है, तो वो लिक्विड गले के अंदर जमा शुरू जमा होना शुरू हो जाता है, तो उसको हम कहते हैं post nasal drip. Lungs are clear to auscultation, no other significant findings. उसके बाद लंग्स क्लियर थे। लंग्स किस लिए देखे, लंग्स इसलिए देखे कि नमूनिया वगैरह तो डेवलप नहीं कर रहा पेशेंट, हो सकता है डेवलप कर रहा हो नमूनिया, तो उसके लिए क्लियर था लंग्स, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। बाकी ऐसी कोई भी फाइंडिंग्स नहीं थी जो हमें मतलब वो करे, रेड फ्लैग साइन हो पेशेंट के लिए। अच्छा जी, उसके बाद हमारा सीधा सीधा डायग्नोसिस बन गया। डायग्नोसिस क्या बना हमारा, डायग्नोसिस बना Common Cold का on the basis of clinical findings. ये किस वजह से होता है Common Cold? वायरल इन्फेक्शंस की वजह से होता है। मोस्ट कॉमन वायरस होता है राइनो वायरस, ठीक है। अच्छा, डिफरेंशियल क्या क्या हो सकते थे हमारे? Allergic rhinitis हो सकता था, लेकिन Allergic rhinitis क्यों नहीं है पेशेंट को? क्योंकि पेशेंट ने कोई ऐसी हिस्ट्री नहीं दी कि पेशेंट को डस्ट एलर्जी है, पेशेंट को कोई पोलन एलर्जी है, ऐसा कोई भी पेशेंट ने हमें वो नहीं दी, ठीक है। अगर वो Allergic rhinitis बोलता, मतलब वो कोई एलर्जिक का सिम्टम देता कि भाई हाँ मुझे डस्ट एलर्जी है या फिर इस तरीके से, तो हमें उस तरफ हम जा सकते थे। बैक्टीरियल टॉन्सिलोफेरेंजाइटिस, ये भी पेशेंट को फीवर वगैरह है नहीं मौजूद, और ये ग्रुप ए स्ट्रेप्टोकोकस की वजह से होता है। इसके लिए ज़रूरी है कि आप ये जो क्या नाम है थ्रोट स्वैब करें, ठीक है, जिससे हम कल्चर करते हैं तो उसके बाद वो कंफर्म होता है। तो खैर ऐसा कोई सिम्टम्स नहीं था जिससे हमें बैक्टीरियल फ्रेंजाइट टॉन्सिलोफ्रेंजाइटिस लगे। इन्फेक्शस मोनोन्यूक्लियोसिस, ये क्या होता है, ये इसकी डिजीज़ का एक और नाम होता है किसिंग डिजीज़। ये सलाइवा के थ्रू ट्रांसफ़र होती है। पाकिस्तान में तो ये बच्चों को ज़्यादा कॉमन होती है क्योंकि बच्चों को आपको पता है प्यार बहुत ज़्यादा करते हैं, तो इस वजह से वो उनको हो सकती है। तो इसमें क्या होता है, इसमें सोर थ्रोट वगैरह का सिम्टम तो पेशेंट लाता है, इसके साथ स्प्लीनोमेगैले और हिपैटोमेगैले ये भी हो सकता है पेशेंट को साथ साथ। तो ये पेशेंट को ऐसा कोई भी सिम्टम नहीं था, तो ये डिजीज़ भी नहीं है। इन्फ्लुएंज़ा और कोविड नाइन्टीन ये भी बहुत कॉमन है, आपको पता है कोविड तो चल रहा है आजकल के दौर में, तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन है, लेकिन ये दोनों चीज़ें नमूनिया कर देती हैं और पेशेंट को कोई हिस्ट्री नहीं थी नमूनिया की, मतलब कोई सिम्टम भी नहीं थे, ना सांस लेते हुए तकलीफ़ हो रही थी, ना पेशेंट को हमने जब ऑस्कल्टेशन करी तो कोई ऑस्कल्टेशन में भी हमें क्रैकल्स वगैरह नहीं सुनाई दिए, तो पेशेंट को इन्फ्लुएंज़ा और ये भी नहीं थे। साइनसाइटिस और टॉन्सिलाइटिस मैंने बताया फीवर होना ज़रूरी है, चिल्स वगैरह, तो पेशेंट ने कोई ऐसे सिम्टम्स नहीं दिए जो हमें इस तरफ लेके जाए, तो ये डिफरेंशियल हमारे हो सकते थे, लेकिन इनमें से कोई भी चीज़ नहीं थी, ठीक है। ये बहुत कॉमन है, ये डिजीज़ेज़ अलग अलग हैं, इनकी ट्रीटमेंट भी अलग अलग है। लोग क्या करते हैं, सबको मिला के ट्रीटमेंट एक ही देना शुरू कर देते हैं, और ये सबसे बड़ी गलती होती है OPD के अंदर। आप आप मेरी ट्रीटमेंट जब देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि हमने क्या चीज़ इसमें लिखी नहीं, जो हर वक्त लोग लिख रहे होते हैं। सबसे पहली चीज़ हमने आर एक्स, इस तरीके से हम पेपर बनाते हैं। सबसे पहले पेपर पे लिखते हैं आर एक्स यानी कि ट्रीटमेंट। तो पेशेंट को हमने सबसे पहले बोला कि हाइड्रेशन, पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएँ, हाइड्रेट रहें, ठीक है। दूसरी चीज़ एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक्स में हमने एसिटोमिनाफिन दी और ये बोला कि रात के टाइम ओ डी वन टाइम खाएं, ओ डी मीन्स वन टाइम, और कब, रात के टाइम, ठीक है। ये किस लिए, ये गले के दर्द के लिए, गले में पेशेंट के दर्द है तो इसके लिए हमने उसको दी। इसके अलावा हमने दी डीकंजेस्टेंट। डीकंजेस्टेंट किस लिए, नाक की जो नेज़ल कंजेशन, नाक बंद है उसको खोलने के लिए एंटीहिस्टामिन कौन सी, क्लोरोफेनाइरामीन, ठीक है, ये हमारे पास बहुत अच्छी होती है, क्या नाम है, नेज़ल कंजेशन के लिए डीकंजेस्टेंट। और ये हमने दी टैबलेट फोर एम जी की बी डी, यानी कि टू टाइम्स अ डे, और कितना, एक सुबह और एक रात, ठीक है, ये खाने के लिए पेशेंट को बोल दिया। टैबलेट मॉन्टील्यूकास्ट टेन एम जी, ये किस लिए दी, ये जो बहुत ज़्यादा पेशेंट के म्यूकस फॉर्मेशन हो रही है, कफिंग हो रही है, तो उसको ट्रीट करने के लिए मॉन्टील्यूकास्ट टेन एम जी रात के टाइम का खा लेना। अवॉइड वाटर, कोल्ड वाटर, ठंडा पानी बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना, और फॉलो अप आफ्टर फाइव डेज, और पाँच दिन बाद आप फॉलो अप करा लेना। और ये पेशेंट ने फॉलो अप कराया था तो ये पेशेंट बिल्कुल सही था, फॉलो अप के बाद इसको कोई भी मसला नहीं था, पेशेंट के सिम्टम्स भी रिलीफ हो गए थे बहुत सारे, और थोड़ा बहुत जो कफिंग वगैरह थी पेशेंट को कफिंग वगैरह थी, बाकी सिम्टम्स रिलीफ हो गए थे, तो उसको कोई भी ऐसी मसला नहीं था। तो ये हमारा सिंपल सा Common Cold का केस था। अच्छा, यहाँ पर हमने क्या चीज़ नहीं दी पेशेंट को, यहाँ पर हमने जो चीज़ नहीं दी पेशेंट को वो है एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक दे दे के पेशेंटों का सत्यानाश कर दिया है, ठीक है। तो एंटीबायोटिक को तभी यूज़ करें जब इन्फेक्शन हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो। वायरल इन्फेक्शन में एंटीबायोटिक का कोई भी काम नहीं है। अक्सर यही पेशेंट आ रहे होते हैं तो लोग क्या लिख देते हैं साथ साथ कि जी अमोक्सिसिलिन ले लेगा, इसी तरीके इसी तरीके से आ, क्या नाम है ऑगमेंटन दे देते हैं। तो बहुत सारी एंटीबायोटिक्स यूज़ कर रहे होते हैं, तो कभी भी यूज़ नहीं करते वायरल इन्फेक्शन में। ऐसे ही ट्रीटमेंट करें, इंशाअल्लाह ताला फ़र्क आ जाएगा पेशेंट को, और यही हमारे पास ट्रीटमेंट होती है, ठीक है। तो ये हमारा पहला OPD का केस था। उम्मीद करता हूँ आपको केस और कोर्स पसंद आया होगा। और बाकी जितने हमारे नए लेक्चर्स अभी अपलोड होंगे, तो अगर आप लोगों को लगता है कोई इम्प्रूवमेंट का है, यहाँ पर हम ये चीज़ें कर सकते हैं, तो ज़रूर अपना कमेंट्स करके बताएं ताकि हम वो चीज़ें भी ऐड करें, ताकि अगला जो हम लोग केस केस बनाएं उसके अंदर वो चीज़ें ऐड हों, ठीक है। तो ये नॉर्मल सा OPD का केस था, तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट केस में बात करेंगे, और हो सकता है वो Internal Medicine का हो सकता है वो पेडियाट्रिक्स का हो, ठीक है। तो अल्लाह हाफिज़।